एक बार 1890 के आसपास नागपुर के एक विद्यालय में सरकारी अधिकारियों के द्वारा छात्रों के लिए मिठाई भेजी गई। शिक्षकों ने भी दोनों हाथों में भर भर कर छात्रों को मिठाइयाँ बांटी। मिठाई खाकर जहाँ एक तरफ़ बच्चे खुशी मना रहे थे, वहीं दूसरी तरफ़ केवल एक आठ वर्ष का बालक केशव विचार कर रहा था। उसने एक शिक्षक से पूछा, गुरुजी, यह मिठाई किस खुशी में बांटी जा रही है? शिक्षक ने बताया, महारानी विक्टोरिया को राज करते हुए साठ वर्ष से अधिक हो गए हैं, इसलिए इंग्लैंड से लेकर भारत तक सब जगह खुशियाँ मनाई जा रही है। अब आठ साल का केशव सोचने लगा, रानी विक्टोरिया तो इंग्लैंड की है, वह भारतीय तो है ही नहीं। उसने तो हमारे देश पर जबरन कब्जा किया हुआ है तो उसकी खुशी हमें क्यों मनानी चाहिए? उसने निश्चय किया कि ये मिठाई हमें नहीं खानी चाहिए। तभी दो और बालक आ गए, केशव, मिठाई क्यों नहीं खा रहे हो? केशव ने उत्तर दिया, नहीं खाऊँगा मैं ऐसी मिठाई। हमारे देश को गुलाम बनाने वाली विक्टोरिया को आज साठ वर्ष हो गए हैं हमारे देश को गुलाम किए हुए। ऐसी मिठाई मैं नहीं खाऊँगा, तुम भी मत खाओ। कहते हुए केशव ने मिठाई तुरंत नाली में फेंक दी। उन बच्चों ने यह खबर केशव के परिवार और आसपास पर सभी जगह फैला दी। केशव और तीन बालक एक वृद्ध शिक्षक झीरे साहब के घर पढ़ने जाते थे। झीरे साहब सेवानिवृत्त थे। परिवार ने उन्हें रहने, खाने, पढ़ने के लिए और पढ़ाने के लिए एक कमरा अलग से दे दिया था। एक दिन झीरे साहब समय पर नहीं आए। चारों बालक वार्तालाप करने लगे। तभी एक बालक ने किले पर लगा झंडा हिलाते हुए बताया कि सामने किले पर लहराता झंडा कितना सुंदर लग रहा है। तभी केशव बोला, परंतु यह झंडा इस झंडे से तो अलग है जो शिवाजी के चित्र में है। तीसरा बालक बोला, अलग तो होगा ही, यह झंडा तो अंग्रेज़ों का यूनियन जैक है, शिवाजी वाला झंडा तो केसरिया है। केशव ने कहा, क्यों न किले से इस झंडे को उतार कर केसरिया झंडा लगा दे? पूत के पाँव पालने में ही दिख जाते हैं। बहुत देर की बहस के बाद तय हुआ कि कमरे से एक सुरंग खोदी जाए और किले पर पहुंचकर इस झंडे को बदल दिया जाए। झीरे महोदय कहीं फंस गए। बालकों ने फावड़े और खुरपे से खोदना शुरू किया। बालक दरवाज़ा बंद करके खोद रहे थे कि तभी शिक्षक झीरे साहब आ गए, दरवाज़ा खटखटाया और जब दरवाज़ा खुला तो सभी हैरान हो गए। कमरे में तीन फीट का गहरा गड्ढा हो गया था। डांट फटकार कर गुरुजी ने पूछा तो एक बालक ने बताया, गुरुजी, यह केशव की योजना थी कि सामने वाले सीतावर्डी किले पर अंग्रेज़ों के झंडे को उतार कर केसरिया ध्वज फहराने के लिए सुरंग खोदने की। झीरे साहब का भी क्रोध शांत हो गया।
उन्होंने समझाया, विचार तो अच्छा है, परंतु इतनी दूर तक सुरंग खोदना असंभव है और किले पर पहरेदार और सिपाही हैं, उनके पास हथियार है, वो उन्हें वहाँ तक पहुँचने ही नहीं देंगे। यह बात बालकों के तो समझ में आ गई कि उनकी योजना विफल रही, परंतु केशव के मन में अंग्रेज़ों के विरुद्ध बीज तो लग ही गया था। केशव तब नील सिटी हाई स्कूल में पढ़ता था। देश में वंदे मातरम की गूंज सुनाई देने लग गई थी। केशव ने योजना बनाई कि अंग्रेज़ इंस्पेक्टर के आने पर हर कक्षा में जब वो निरीक्षण करें तो वंदे मातरम कहकर उनका स्वागत किया जाए। निरीक्षण का दिन आया, अंग्रेज़ इंस्पेक्टर स्कूल पहुँचा। प्रधानाचार्य के कार्यालय में आवश्यक कागज़ पत्र देखे गए और फिर प्रधानाचार्य को साथ लेकर वह जैसे ही कक्षा में पहुँचा, कक्षा के सभी बालकों ने एक साथ खड़े होकर कहा, वंदे मातरम। दोनों हैरान हो गए। फिर बिना पूछे, बिना कुछ कहे वो अन्य कक्षाओं में चला गया। किसी भी कक्षा में ना कोई स्टैंड अप ना कोई welcome, सीधे वंदे मातरम का उद्घोष हुआ। सभी कक्षाओं में वंदे मातरम सुनकर वे दोनों कार्यालय में वापस लौट गए। प्रधानाचार्य ने भरोसा दिलाया कि इस शरारत का सूत्रधार खोजा जाएगा और उसे दंड दिया जाएगा। शिक्षकों ने बहुत पूछा, परंतु किसी ने नहीं बताया। सारी कक्षाओं को दंड देना गया, तय किया गया। इस पर केशव स्वयं सामने आया और स्वीकार किया कि यह योजना उसकी थी। परिणाम स्वरूप केशव को निष्कासित कर दिया गया। केशव उसी आठ साल के बच्चे ने बाद में डॉक्टरी पास की, परंतु नौकरी नहीं की। उसने आगे चलकर rashtriya swayamsevak sangh, जिसे हम आरएसएस के नाम से जानते हैं, उसकी स्थापना की, जो आज देश, धर्म और संस्कृति की रक्षा हेतु तत्पर रहती है और आज देश और देश के नागरिक कहीं पर भी समस्या में हो तो सबसे पहले हमें उसी rashtriya swayamsevak sangh के व्यक्ति, नौजवान मदद के लिए मिलते हैं, जिसकी स्थापना उस आठ साल के देशभक्त किशोर केशव राव ने की थी। धन्यवाद। जय हिंद।